अधिकार 17 साल बाद पड़ित लोगेश जी श्यमा एवं सरबंच मनोज कोशल द्वारा ओल्ड एवी रोड से चली फोन नगर तक पहुच मारग रोड का पूमी पूचत किया गया जिसमें मुख्य अतिती सुनिल रावत और साथी में जॉक्टर रीता तिदी उपमन्यू सुभाश कोशल रवीश सेनी साथी में अशोक पवार प्रकाश चोहान विशेश अतिती के रूप में उपस्तिते 17 साल बाद शुरूए इस रोड के निर्मान कारे से शेत्र के रहवास है जो कि पूरे श्रे मनोज जी कोशल सरपंच सहाब को जाता है जिसके अतक प्रयास से यहां कारे संबह हो पा रहा है सभी सम्माननिय जोनों ने खुशी जाहिर करी एवं मिठाई और फूल हार्ट से रहागीरों का स्वागत किया बताए मनो जी जगो इतने मीटर का रोड है क्या लागत है कब से मामला पेंडिंग पड़ा था जो अब इसका उद्गाटन का बारी आया यह रोड नो साड़े नो सु फिट लंबा है और इसके लागत लगभग नो लाग कुछुटर रहजाद उपर आई है यह पंचायट में देखी रासी पंद्रों भी थायोग से इसका निर्मान गारी हो रहा है कई कालोनियों की डिमान थी काफी वर्षों से रोड को बनाने के लिए लगभग यह मान के चले किसमें साथ से आड कालोनियों का रोड है यह काफी जरजर हो चुका था कि स्कूल की बसे वगएरा बच्चे उगरा तो बहुत समास्या यह से जोजिना परता था इस जो भी गान का रही हो हमारी भावी देंगी हम बताएं मैं अपनी और से पूरी पंचाइट के प्रतिनियों को हमारे सर पंच हमारे जन्पत के सब्ससे जिला पंचाइट के सब्लक सबी को बहुत बहुत बदाई देती हूं कि बहुत लंबची समय से रोड हमारा अपून था बनी नहीं पा रहा था किसी कारण बस अभी जब कुछ लोगों ने डिमांड करी मानी विद्याइक जी के पास भी गए भाईया के पास भी गए सर्पन सापके पास तो यह जो हमारे पंदमें विद्की राशी जो लागू होती है ने थोड़ा थोड़ा बचा के और लगबद 9,660,000 रुपे से राशी कारी चालू किया है और आप सब के आशिर्वासे जो यहां रहते हैं हमारे जो भी रहवासी हैं हम लोग तो काम करके चले जाएंगे मगर इसको देखबाल आपको करनी इसमें तरही करना है कैसा कारे हो र रहेगा और मैं पुना है आप सबको अपनी और से बढ़ाई देती हूं साथकर हमारी पंचाय के सर्पंचाय के सर्पंच महोड़ा ही हुआ है सारा कारी अधरवासी 17 साल से नहीं हो रहा है कितने जाल से कितने जाल है पंडिंदा 17 साल पहले दरबाड जी ने बनाया था इस स वाइज ओफ रैड्स क्ले महूस सुनिल रावत की रिपोर्ट